एक और new recruitment notification, direct recruitment 2023 का नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है और यहाँ पर एप्लीकेशन भी स्टार्ट हो गए हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं। वैकेंसीज काफ़ी अच्छी हैं, तेरह हज़ार प्लस वैकेंसीज है, थर्टीन थाउजेंड प्लस वैकेंसीज हैं, काफ़ी अच्छी हैं। और ये जो भर्ती है eighth pass and tenth pass candidate के लिए है। मिनिमम क्वालिफिकेशन अगर आप एट्थ पास आउट हैं या टेंथ पास आउट हैं तो आपके लिए ये भर्ती है और सैलरी इसमें आपकी लेवल वन से रहेगी। बेसिक जो स्टार्टिंग सैलरी है वो आपकी रहेगी अट्ठारह हज़ार, लेवल वन की जो सैलरी रहती है। सो, सीधी भर्ती है। अगर आप इंटरेस्टेड हो, अप्लाई करना चाहें तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये जो भर्ती है ऑल इंडिया के कैंडिडेट के लिए तो नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर आप स्टेट लेवल पर है और स्टेट लेवल पर काफ़ी अच्छी भर्ती है। ये किस स्टेट के लिए है, कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, वैसे मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और ज़्यादा जो भी इंफॉर्मेशन है नोटिफिकेशन में सारी मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करूँगी। वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर जरूर कर कीजिएगा। Hello friends, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So यहाँ पर आप ये नोटिफिकेशन देख रहे हैं और ये जो नोटिफिकेशन है ये राजस्थान स्टेट से आया हुआ है। राजस्थान राज्य से ये भर्ती नोटिस रिलीज हुआ है और यहाँ पर आप वैकेंसीज देखेंगे तेरह हज़ार एक सौ चौरासी रिक्त पदों पर भर्ती की जानी है और ये जो पोस्ट रहेगी ये सफाई कर्मचारी की पोस्ट रहेगी। ऑफिशियल वेबसाइट आप यहाँ पर देख रहे हैं। ओके, आमंत्रित के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आमंत्रित किए जाते हैं अभ्यर्थियों को। निकाय बार विज्ञापित पदों के लिए आवेदन दिनांक 15 मई 2023 से 16 जून 2023 तक आपको, यानी अब भी आप ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, सॉरी एप्लीकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, 15 मई से स्टार्ट हो जाएंगे। अभी अप्रैल चल रहा है, 15 मई से इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे। लास्ट इसकी 16 जून रहेगी। पूरा एक महीने का आपको यहाँ पर अप्लाई करने के लिए टाइम दिया जाएगा। अप्लाई कैसे करना है तो S S O I D के थ्रू यहाँ पर रहेगा आपका ऑफिशियल साइट, यहाँ पर आप देख ही रहे हैं, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आप जाएंगे, ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए लिंक मिल जाएगा। लेकिन अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं है, पंद्रह मई से होंगे तो तभी आपको वहाँ पर लिंक एक्टिवेट हो जाएगी। ठीक है, एक सौ छिहत्तर नगरीय निकायों में ये भर्ती की जा रही है, सो आप किसी भी एक निकाय के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन ही करना है। एप्लीकेशन फ़ीस आपकी आवेदन शुल्क यहाँ पर बार बार आपको फीस पे नहीं करनी होगी, क्योंकि जो भी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड हो या राजस्थान लोक सेवा आयोग हो या राज्य की कोई भी भर्ती संस्थान हो, यहाँ पर क्लियर दिया गया है। एस एस ओ I D के द्वारा आप लॉगिन करें, वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर आपको जो शुल्क है वही करनी है, एक बार आपको यहाँ पर पे करनी है। सामान्य अनारक्षित के लिए छः सौ रुपये रहेगी और आरक्षित वर्ग के जो कैंडिडेट है उनको चार सौ रहेगी, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को चार सौ रहेगी। ठीक है, इसके अलावा एक बार ये पंजीयन शुल्क जमा करने के पश्चात विभाग द्वारा अलग से कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लिया जाएगा।
अब यहाँ पर आप वैकेंसी देख सकते हैं किस नगरीय निकाय में कितनी वैकेंसी है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर जयपुर ग्रेटर में 3670 हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख लीजिएगा, आप जिसमें भी इंटरेस्टेड हो, जहाँ से बिलोंग करते हैं, जहाँ से आप आवेदन करना चाहें वहाँ से देख सकते हैं। वैसे सबसे ज़्यादा जयपुर ग्रेटर से है, फिर उदयपुर में भी यहाँ पर वैकेंसी है। ओके, सो आप ये पूरी लिस्ट दी गई है, आप देख लीजिएगा कहाँ से आपको अप्लाई करना है। किसी एक निकाय से आप इसमें आवेदन कर सकेंगे। अब यहाँ पर आपकी जो एलिजिबिलिटी में आप देख लीजिए ये पॉइंट, यहाँ पर राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए, साथ में आपके पास यहाँ पर एक वर्ष का अनुभव प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, सक्षम अधिकारी द्वारा जारी किया हुआ। चरित्र प्रमाण पत्र छह माह की अवधि में जारी किया हुआ हो। वेतनमान यहाँ पर लेवल वन से रहेगा। एज क्राइटेरिया देखेंगे तो एज क्राइटेरिया यहाँ पर आपका एक एक दो हज़ार चौबीस को, एक एक दो हज़ार चौबीस से यहाँ पर आपकी एज काउंट की जाएगी, जिसमें मिनिमम अठारह और मैक्सिमम चालीस है। एटीन टू फोर्टी ईयर यहाँ पर एज है। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को एज रिलैक्सेशन इसमें मिल जाएगा, यानी जनरल कैंडिडेट के लिए अठारह से चालीस साल एज लिमिट रखी गई है। सिलेक्शन प्रोसीजर, तो नगरीय निकाय पर विज्ञापित पदों हेतु आवेदन पर आवेदनों में से पात्र अभ्यर्थियों का चयन निकाय पर गठित चयन समिति द्वारा साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा, इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। अब इंटरव्यू कोई इतना बड़ा इंटरव्यू इसमें नहीं होगा, क्योंकि सफाई कर्मचारी पोस्ट है तो इतना ज़्यादा कोई आपको इंटरव्यू को लेकर के इतना टेंशन नहीं लेना है। बस आपका यहाँ पर इंटरव्यू के बेस पर होगा, छोटा मोटा आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। चयन समिति द्वारा यदि आवश्यक समझा जावे तो अभ्यर्थियों की उपयुक्तता का परीक्षण अभ्यर्थियों से मौके पर सफाई कार्य करवाने, रोड, स्विमिंग, नालों की सफाई, ये कार्य करवाए जाएंगे। इस तरह से आपका टेस्ट लिया जा सकता है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो यहाँ पर दिए गए हैं, देख लीजिएगा। ओके, online आपको apply करना है। डेट हमने देखी ली, अभी apply नहीं होंगे, स्टार्ट नहीं हुए हैं, आपके पंद्रह मई से स्टार्ट होंगे, सोलह जून तक आप इसमें apply कर सकेंगे। ओके, सो अगर इंटरेस्टेड हो, सफाई कर्मचारी की पोस्ट है, जो कैंडिडेट चाहते हैं इस पोस्ट पर भर्ती, राजस्थान राज्य के हैं, राजस्थान राज्य में भर्ती चाहते हैं, सीधी भर्ती है, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन रहेगा। ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.